चुनावी घमासान, आरोप प्रत्यारोप और इसके बीच टिकट का बंटवारा भी, ये सारी राजनीतिक हलचल इस समय चल रही है। और हमारे साथ अपना दल कमेरावादी के नेता कृष्णा पटेल जी हैं। कृष्णा पटेल जी, बनारस आगमन, इसका कोई खास उद्देश्य, मुख्य उद्देश्य?
खास उद्देश्य और मुख्य उद्देश्य यही है कि सबसे बड़ी बात मुझे आज प्रेस के सामने जो आना पड़ा है, जब से मैंने पहला कदम समाजवादी पार्टी कार्यालय पर रखा है, उस दिन से निरंतर मेरे ऊपर दबाव बनाया जा रहा है, मेरे पास ऊपर घेराबंदी की जा रही है। तमाम अननोन कॉल आते हैं मेरे ऊपर कि आप सपा पार्टी से गठबंधन मत करिए, सपा लोगों का साथ मत दीजिए, उनके साथ मत चलिए और उनके साथ गठबंधन नहीं करिए। मैं निरंतर चलने का काम कर रही हूँ, इसके लिए मुझे रोका जा रहा है, मेरे घर में छापेमारी की जा रही है, पुलिस पहुँचती है। मेरे बहुत पुराने सदस्य रहे, मेरे परिवार के हिस्से की तरह बयासी साल इनकी उम्र है। आज बारह तारीख की रात को उनको पुलिस उठा ले जाती है, उनको कई घंटे तक नज़रबंद रखती है, क्राइम की पुलिस लेके जाती है। मेरे जितने नाते रिश्तेदार हैं, मेरी बड़ी बच्चियाँ हैं, बेटियाँ हैं, उनके घर में बराबर पुलिस जा रही है, उनको परेशान कर रही है और उनके परिवार वालों को भी परेशान कर रही है। मैं कहना चाहती हूँ प्रेस के माध्यम से, जिस तरीके से पटेल साहब की हत्या करी गई है और आज भी उनकी सीबीआई जांच नहीं की गई है, हो सकता है कल मेरी भी इस तरह सीबीआई जांच कर दी जाए, मेरी हत्या कर दी जाए और सीबीआई जांच ना हो। मुझसे कहा जा रहा है कि आप आगे मत चलिए, आगे मत बढ़िए और उनका साथ मत दीजिए। इसलिए मैं आप प्रेस के माध्यम से बताना चाहती हूँ, मैं निरंतर इन उनका साथ दूंगी और अखिलेश जी को जहाँ तक पहुँचाने का मकसद है मुख्यमंत्री बनाने का, हम लोग मिलके उनको बना के रहेंगे।
कौन आपको धमका रहा है? क्या अभी आपने मतलब साफ-साफ नहीं बताया, पीछे कौन है, कौन ये कर रहा है?
देखिए, कौन है पीछे, अननोन कॉल है, मिस कॉल आती हैं, अननोन कॉल आते हैं, कोई कॉल परिचित नहीं आती है। वो लोग मुझे परेशान कर रहे हैं, वो लोग मुझे घर से नहीं निकलने देते हैं और घर से निकलने पे ही मेरी पूरी जानकारी हो जाती है और मुझे परेशान किया जा रहा है, मुझे धमकाया जा रहा है।
रिपोर्ट आपने इसकी दर्ज कराई?
मैंने उनतीस नवंबर को इसकी रिपोर्ट दर्ज करा दी, डीआईजी को दे दी है रिपोर्ट, लेकिन मुझे डीजीपी को, लेकिन मुझे कोई भी सुरक्षा नहीं मिल रही है और मुझे धमकाया जा रहा है। जातिवाद जनगणना के लिए रोका जा रहा है, आप इसकी आवाज़ को मत बुलाइए, इसकी आवाज़ को मत उठाइए। लेकिन मैं पीछे हटने वाली नहीं हूँ। ये डॉक्टर पटेल का आंदोलन है, ये रुकेगा नहीं और अखिलेश जी को मुख्यमंत्री बना के ही रहेगा।
कृष्णा जी, एक और सवाल है कि तमाम जो बातें सामने आई हैं टिकट बंटवारे को लेकर, तो क्या कहीं ये सारा जो आपका जो आरोप है कहीं उसे लेकर तो नहीं है, कहीं इस आरोप के पीछे कोई राजनीति तो नहीं है, या हमें इसे किस तरह से लेना चाहिए?
देखिए, टिकट बंटवारे को लेकर मेरा आ, किसी से कुछ लेना देना नहीं, हमारा जो भी बंटवारा है साफ है, नीट एंड क्लीन है, हमारे लिए कोई ऐसी बात नहीं है।
मुख्य कुर्सी पे आप बैठी हुई दिखाई दी थी, जो फोटो वायरल की गई थी उसमें मुख्य कुर्सी पर आप बैठी हुई दिखाई दी थी और उसके बाद आपको इस तरह की फोन कॉल, तो क्या इसे किस तरह से ले? सवाल मेरा वही है।
फोन कॉल आज से नहीं आ रहे हैं, जिस दिन से पहला कदम मैंने सपा कार्यालय में रखा उस दिन से आ रहे हैं। आज लगभग डेढ़ दो महीना हो गया है। मैं बराबर प्रेस के माध्यम से बता रही हूँ, बराबर पुलिस को भी बता रही हूँ, लेकिन मेरी कोई सुनवाई नहीं हो रही है।
अब अगला कदम क्या होगा?
अगला कदम क्या होगा? मेरे को रोकने से कोई रोक नहीं पाएगा, मैं रुकूंगी नहीं। और Akhilesh जी को मुझे मुख्यमंत्री बनाना है, मैं बना के रहूंगी। मेरा समाज साथ है, मेरा पिछड़ा समाज साथ है, मेरा समाज की आवाज़ मेरे साथ है, इसलिए कोई मुझे रोक नहीं पाएगा। लेकिन अगर कोई होनी अनहोनी होती है तो इसके जिम्मेदार पूर्व की सरकार और शासन प्रशासन के लोग होंगे।
आ, एक और चीज़ कि एक जो दल है जो सामने आपके हैं, आपकी एक बेटी है वो साथ में है और आपको ही कहीं ना कहीं जान का खतरा भी है, आप बता रही हैं जैसा, तो क्या है, इसे हम किस तरह से लें? सवाल मेरा फिर भी वही है, इसे किस तरह से लें?
मुझे भाजपा सरकार से खतरा है। भाजपा सरकार के लोग मुझे परेशान, मुझे लगता है कि वही लोग सत्ता में बैठे लोग मुझे परेशान कर रहे हैं।
अब देखना यह होगा कि इन आरोपों के बाद इन आरोपों का खंडन होता है, क्या कोई कार्रवाई होती है या फिर अगले बयान फिर सामने आते हैं। कैमरामैन विशेष के साथ नीतीश कुमार पांडे, ABP Ganga, वाराणसी।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।